अपलोड हुए यूटूब वीडियो को कैसे एडिट करे और कैसे ट्रीम करे और कैसे उसमें बलर करे तो आज की वीडियो में मैं आपको अपलोड यूटूब वीडियो को एडिट करना भी सिखाऊंगा उसमें ट्रीम इस प्लेट करना भी सिखाऊंगा इसके साथ साथ में अ और आप देख रहे हो ट्रस्टेट टेक्नो चैनल तो आज के वीडियो में आपको यूटूब वीडियो को अपलोड करने के बाद में कैसे एडिट करना है तमाम जानकारी आपको इस वीडियो में step by step बताऊंगा तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको अपने चैनल को लॉग इन करना है गूगल करॉम में ठीक है तो अभी यहां पर मैं अपने मोबाइल में गूगल करॉम को ओपन कर देता हूँ Google Chrome को open करने के बाद में यहाँ पर आपको search bar में अपने channel को login करना है तो यहाँ पर मैं अपने channel को login कर देता हूँ channel login होने के बाद में आगे का process आपको करके बता देता हूँ अब देखिए मैंने अपने channel को login कर दिया है channel login करने के बाद में यहां पर आपके सामने left में यहां पर option आते हैं ठीक है तो यहां पर आपको content के option पर आपको click करना है ठीक है content पर click करने के बाद में थोड़ा सा page repressing होगा loading होगा फिर आपके सामने यहां पर video की list आएगी तो यहां पर video live और post ठीक है अब आपको video अब आपको कौन सा video आपको edit करना है ठीक है तो जैसे की एक्जम्पल के तोर पे मैंने यह फर्ष्ट वाड़ा मेराको वीडियो जैसे एडिट करना है तो यहां पर इसके टाइटल पर हम क्लिक करेंगी टाइटल पर क्लिक करने के बाद में यहां पर लैट में हमारे सामने option आते हैं एडिटर का ठीक है तो एडिटर में देखिए pencil का icon है इसके नीचे अनलाश्टिक है और तीसरा नमबर पर है एडिटर तो इस पर आपको click करना है ठीक है एडिटर पर click करेंगे तो right में आपके सामने option so हो जाएंगे यहाँ पर trim and cut blur audio और end screen और info card ठीक है तो यहाँ पर eye cards यहाँ से भी आप change कर सकते हो end screen यहाँ से भी change कर सकते हो इसके लाबा audio को भी आप change कर सकते हो यहाँ से और blur भी कर सकते हो कोई भी parts को इसके लाबा trim और cut भी कर सकते हो अब जैसे कि मुझे trim and cut करना है तो यहाँ पर trim and cut के यहाँ पर plus icon है इस पर आपको click करना है यहाँ पर click करने के बाद में page थोड़ा zoom out कर देता हूँ अब यहाँ पर हमको नीचे एक timeline आएगी अब timeline के अंदर हमको जितना parts हमको trim करना है उतना हमको select करना है ठीके यहाँ तक जैसे कि मुझे यहाँ तक करना है ठीके तो उसके बाद में ऊपर हमारे सामने आएगा new cut ठीके तो plus icon पर हमको click करना है तो यहाँ पर यह cut लग जाएगा ठीके यहाँ पर दिखी अब उसके बाद में और भी अगर आपको trim करना है तो यहाँ से आपको होगे यहां से आपको select करना है यहां तक ठीक है जैसे मुझे यहां कट लगाना है ठीक है उसके बास में आपको जैसे बाद में चाहते हो तो भी उसके बाद में आपके पास मैंँ से हो जाएगा तो से अगर करके वो आपको अगर करने के बाद में आगे का प्रोसेस और भी आपको करके बताताओ अब कोई भी पार्ट सग्र आपको ब्लर करना है तो भी आप आसानी से ब्लर कर सकते हो फिर से आपको वीडियो के टाइटल पर क्लिक करना है उसके बाद में थोड़ा सा पेज रिप्रेसिंग होगा बापिस उशी याने मीनू में आएंगे तो यहाँ पर पैंसिल के आईकॉन पर एडिटर का उपसन है आपको यहांपको जैसे कोई पार्ट करना है तो जैसे कि आपको यहां से लेकि यहां तक बलर करना ठीक है तो आपको क्या करना पड़ेगा जैसे बलर के प्लस आईगान पर क्लिक करना है फेस बलर और कस्टम बलर ठीक है अगर को चैरा अगर आपको बलर करना है तो चैरे को बलर कर सकते हैं या कस्टम बलर करना है तो कस्टम अपने एकोडिंग कर सकते हैं जैसे कि यहां पर मैं यहा यहां तक मुझे यह काई मास्टर वाला जैसे वाटर मार्क है इसको यहां से बलड करना तो यहां पर रखेंगे ठीके उसके बाद में यहां पर सिब हमारे सामने option आता है save का ठीक है तो save पर click करेंगे तो यह custom blur हो जाएगा अगर कोई चेरा अगर आपको blur करना है तो आपको यहां पर फेश बलर पर click करना है ठीक है इसके इलावा नीचे आता है rectangle, circle वो अपने इसाफ से जैसे circle में अगर आपको blur करना है तो circle में कर सकते हो, rectangle में करना चाहते है तो rectangle में कर सकते हो ठीक है तो उसके बाद में save करना है, save करने के बाद में यह save हो जाएगा ठीक है तो ऐसे का ऐसा अगर आप अपने वीडियो में trim, split और blur कर सकते हो तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना मेरे चैनल पर पहली बार है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना साथ में बेल आइकोन को प्रीज कर देना ताकि मेरे आने वाले latest वीडियो को नौटी पी कसन आपको time to time मिलते रहे मिलते हैं अगले वीडियो में एक और कमाल की ट्रिक्स के साथ में तब तक के लिए जै हिन जै भारत